सब्सक्राइब कीजिए VJ MEHTA चैनल को और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि टेक्नोलॉजी की सारी खबरें आपको सबसे पहले और सबसे आखिर में बिल्कुल ना मिल सके। कट कट। अगर आपके पास एक android फ़ोन है तो आपको कुछ सेटिंग्स उसमें इसी पल, इसी वक्त, इसी समय, इसी क्षण चेंज करनी पड़ेंगी, क्योंकि इन सेटिंग्स को चेंज करके शायद आपकी ज़िंदगी बिल्कुल बदल सकती है। तो वीडियो को आखिर तक देखता रहिए ताकि आपका सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो जाए। और अगर तुम चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने का, वीडियो को लाइक करने का, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करने का, सब में सेटिंग बांटने का, अपन सबकी सेटिंग करेंगे, समझ रहे हो। सो इस बिना कोई टाइम वेस्ट की चलिए लेट्स बिगिन। नाउ यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक चीज़ पूछना चाहता हूँ कि ये जो सेटिंग वाली सीरीज़ है, ऐसी बहुत सारी सेटिंग्स में आपको अलग-अलग ऐप्स, अलग-अलग मोबाइल, अलग-अलग यहाँ पर कस्टम रोम में देखने को ज़रूर बता सकता हूँ। सो आपको अगर ये वाली सीरीज़ चाहिए तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। सो दोस्तों यहाँ पर हम सभी एक फ़ोन को डेफिनेटली यूज़ करते हैं आज के टाइम पर, लेकिन उस फ़ोन में बहुत सारी ऐसी खुफिया सेटिंग्स होती है जिनके बारे में हमें नहीं पता होता है। तो यहाँ पर आज हम उन्हीं खुफिया सेटिंग्स में से कुछ पाँच सेटिंग्स के बारे में बात करने वाले हैं, जिनको यहाँ पर चेंज करके आपके फ़ोन का थोड़ा सा यहाँ पर यूज़ करने का आपका तरीका बदलने वाला है। तो अब जो है बात करते हैं यहाँ पर पहली सेटिंग के बारे में। दोस्तों हमारी सेटिंग नहीं हो रही है तो इसका मतलब क्या हुआ, हम फ़ोन की सेटिंग ना करें? डेफिनेटली हम फ़ोन की सेटिंग करके रहेंगे। हाँ, यहाँ पर बात करें पहली सेटिंग के बारे में तो हम सब जानते हैं कि हमारे फ़ोन में कुछ ना कुछ एड्स का जो है लेन देन चलता रहता है। कभी ना कभी हमें कहीं ना कहीं किसी भी वेबसाइट पे, किसी ऐप पे ऐड शो करते हैं। सो यहाँ पर आपने कभी सोचा होगा कि आप अगर कुछ चीज़ सर्च करते हैं, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आपने एक दिन पहले सर्च किया कि बेस्ट लैपटॉप अंडर 50,000, तो यहाँ पर अगले दिन जो है आपको लैपटॉप की ऐड देखने को मिल जाती है। अलग अलग टाइप के लैपटॉप बेच रहे होते हैं एंड जो आपने बजट रेंज डाला है उसी बजट रेंज में आपको लैपटॉप देखने को मिलते हैं, उसी टाइप की डील देखने को मिलती है। तो यहाँ पर जो है गूगल सारा जो आप डेटा यहाँ पर टाइप करते हैं वो सब यहाँ पर बैकअप लेता है और उसके बेसिस पे जो है आपको यहाँ पर ऐड दिखाता है। हम सभी के फ़ोन में जो है गूगल डेफिनेटली होगा। सो आप अगर चाहते हैं कि आपका डेटा गूगल ना ले, आपको ऐसे एड्स ना दिखाए, आपको जाना है सिंपली यहाँ पर सेटिंग्स में अपने फ़ोन की, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्राइवेसी का एंड उसमें आपको जाना है एड्स में एंड आपको यहाँ पर एक ऑप्ट आउट का एक फंक्शन देखने को मिल जाएगा। सो आपको इसे इनेबल कर देना है। इसका मतलब क्या होगा कि यहाँ पर आपको जो आपके पसंदीदार एड्स हैं जो बिल्कुल आपको वो बेचना ही चाह रहे हैं, अगर आपने कुछ सर्च किया है या कुछ आप रंगीनियाँ मचा रहे फ़ोन में उससे रिलेटेड भी एड्स आते हैं, तो इन सभी चीज़ों से बचने के लिए आप यहाँ पर ऑप्ट आउट कर सकते हैं। सो आपको आपने जो सर्च किया है, जिस सर्च टर्म को ढूंढा है उसके अलावा दुनिया भर के एड्स देखने को मिलेंगे, लेकिन वो जो आपने सर्च किया है वो उस टाइप के ऐड नहीं देखने को मिलेंगे, बाकी सारे एड्स आपको डेफिनेटली फिर भी देखने को मिलेंगे। सो यहाँ पर आप अपनी प्राइवेसी को यहाँ पर थोड़ा बहुत बचा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोग जो है रंगीनियाँ वाली चीज़ें मचाते रहते हैं, सर्च करते हैं ऐसी तैसी चीज़ें। इसके बाद अगले दिन से वो सारी रंगीनियाँ हर वेबसाइट पे, हर ऐप पे शो हो रही होती हैं। यहाँ पर बात करें सेटिंग नंबर टू के बारे में, तो यहाँ पर बहुत सारे लोग जो हैं हम में से ऐसे हैं जो अपने नेट डेटा को बहुत ही ज़्यादा बचा के रखते हैं, वो अपने डेटा फालतू चीज़ों में इन्वेस्ट नहीं करते हैं या खर्चते नहीं हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे ऐप्स ऐसे होते हैं जिन्हें हमें इंस्टॉल नहीं करना हो, बट हम उसे देखना चाहते हैं कैसे वो वर्क करता है। तो यहाँ पर एक फीचर जो है आपको गूगल की तरफ से देखने को मिलता है कि इंस्टेंट प्रीव्यू का, मतलब आप ऐप को बिना डाउनलोड किए हुए उस ऐप को ओपन कर सकते हैं। सो अगर आपको इसके बारे में नहीं पता है तो इसे फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इनेबल करना होगा, उसके बाद मैं बताता हूँ कैसे ये वर्क करता है। सो इसे इनेबल करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली दोबारा से सेटिंग्स में जाना है एंड सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है गूगल में। उसके बाद यहाँ आ जाना है अकाउंट सर्विसेज में, वहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कि गूगल प्ले इंस्टेंट। सो आपको यहाँ पर गूगल प्ले इंस्टेंट को इनेबल कर देना है। इसके बाद क्या होता है, चलिए मैं आपको जादू दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे फ़ोन में जो है कॉल ऑफ ड्यूटी मैंने इंस्टॉल नहीं किया एंड आप जानते हैं यहाँ पर ये एक से दो से तीन जीबी के बीच की गेम है एंड अगर मेरे को इसे खेलना हो बिना इसे इंस्टॉल किए तो आपको ये फंक्शन की वजह से ये अपॉर्चुनिटी देखने को मिलती है। सो अभी आप कॉल ऑफ ड्यूटी में गए, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने ट्राई नाउ का ऑप्शन आ रहा है। सो आप ट्राई नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर बिल्कुल गेम जो है साक्षात अपने दर्शन दे देगा। तो यहाँ पर दर्शन देने के बाद आप गेम को खेल सकते हैं एंड टोटली आपको वैसे ही ग्राफिक्स देखने को मिलेंगे जैसे आपको रियल गेम में देखने को मिलते हैं। सो पता ही नहीं चलेगा कि आपको ये रियल है या आप इसे अभी मतलब कि खाली ट्राई करके खेल रहे हैं, आपके फ़ोन में इंस्टॉल नहीं है। सो ये काफ़ी अच्छी बात है। सारे ऐप्स इसे सपोर्ट नहीं करते हैं, जो जो ऐप सपोर्ट करते हैं उनके सामने आपको ट्राई नाउ का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सो डेफिनेटली इससे आप जो है बिना किसी ऐप को डाउनलोड करें पहले उसे यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद आपको पसंद आए तो उसे डाउनलोड कर सकते हैं। ना बात करें यहाँ पर सेटिंग नंबर तीन के बारे में, तो जैसे ही आप सब जानते हैं हमारे फ़ोन में जो है हम सेटिंग्स में जाते हैं, कभी ऐप क्रैश हो जाता है, कभी कुछ चीज़ अच्छे से वर्क नहीं करती है एंड कभी कभी जो है सारी चीज़ें अच्छे से वर्क करती है, स्मूथली चलती है। तो यहाँ पर इन सब का जो एक बैकअप है, बोल लीजिए बैकअप नहीं तो या आप बोल लीजिए एक रिपोर्ट जो है वो जनरेट होती रहती है एंड वो यहाँ पर सर्वर पर जाती रहती है। तो यहाँ पर ये सर्वर पर अगर आपको नहीं भेजना है, क्योंकि जब ये सर्वर पर जाएगी तो डेफिनेटली आपका यहाँ पर डेटा यूसेज होगा एंड थोड़ा बहुत आपको शायद उस टाइम पे नेट स्लो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर कुछ चीज़ अपलोड हो रही है, उसकी वजह से आपका थोड़ा फ़ोन भी शायद स्लो हो जाएगा क्योंकि बैकग्राउंड में ये सारी चीज़ें चलती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके फ़ोन का कोई भी क्रैश डेटा या नॉर्मल जो भी आपका फ़ोन चलता है जैसे उसे किसी भी सर्वर पे यहाँ पर नहीं भेजना, तो इसे आप ऑप्ट आउट कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना है, इसके लिए आपको जाना है सिंपली सेटिंग्स में एंड सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर आ जाना है गूगल पे। यहाँ पर तीन डॉट्स देखने को मिलेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर यूसेज एंड डायग्नोस्टिक्स में जाके इसे टर्न ऑफ कर देना है। सो जैसे ही आप इसे टर्न ऑफ कर देंगे, कोई भी यहाँ पर जो आपके फ़ोन में ऐप क्रैश हो रहे हैं या कुछ भी हो रहा है, आपके फ़ोन की ऐसी तैसी हो रही है, कोई भी रिपोर्ट यहाँ पर जो है सर्वर पर नहीं जाएगा। दोस्तों यहाँ पर बात करें सेटिंग नंबर चार के बारे में, I know आप सबकी कोई भी एक भी सेटिंग नहीं है, लेकिन फ़ोन की चार चार सेटिंग हो चुकी है।
इससे आपको जलने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, फ़ोन की सेटिंग डेफिनेटली होनी चाहिए। तो जब भी हम यहाँ पर कोई न्यू ऐप को इंस्टॉल करते हैं तो वो हमारे होम स्क्रीन में ऐड हो जाता है एंड वो ऐसे ऐसे धीरे धीरे करके बहुत सारे ऐप हम इंस्टॉल करते हैं अपने फ़ोन में, दुनिया भर की रंगीनियाँ मचाते तो वो सारे हमारे होम स्क्रीन में भी ऐड हो जाते हैं, तो जिससे हमारा एक पेज ख़राब हो जाता है एंड काफ़ी जो है फ़ोन भद्दा लगने लगता है, मज़ा नहीं आता है। इस चीज़ को हटाने के लिए आप सिंपली यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर अपने होम की सेटिंग्स में जा सकते हैं एंड होम सेटिंग्स में आने के बाद आप इस ऑप्शन को डिसेबल कर सकते हैं। इसके बाद क्या होगा कि आप कोई भी ऐप को इंस्टॉल करेंगे तो वो सीधे आपको ऐप ड्रॉअर में देखने को मिलेगा, वो आपके होम स्क्रीन में यहाँ पर ऐड नहीं होगा। कई बार यहाँ पर बहुत सारे ऐप होम स्क्रीन में डेफिनेटली अच्छे नहीं लगते हैं, वो इतने ऐप आ जाते हैं कि पीछे का वॉलपेपर बोल रहा है भैया मेरे को क्यों लगाया, बेटा मेरे को तुमने लगाया ही क्यों है कि जब तुम्हें मुझे दिखाना नहीं है, मेरे सामने इतने सारे लोग खड़ा कर दिए, बेटा मेरे को तुम्हारी ये बात बिल्कुल पसंद नहीं, आज तो बेटा तुम मर जाओ मेरी तरफ से। तुम यहाँ पर बात करें सेटिंग नंबर पाँच के बारे में, आपकी कोई सेटिंग नहीं है तो फ़ोन की सेटिंग नहीं होगी तो डेफिनेटली यहाँ पर फ़ोन की सेटिंग है। पांचवी सेटिंग में मैं आपको बताना चाहता हूँ, बहुत बार क्या होता है हम अपने कीबोर्ड से, मतलब फ़ोन के कीबोर्ड से जो है बहुत बार टाइपिंग करते हैं टाइपिंग करते हैं एंड बीच में हमें नंबर चाहिए होता है एंड नंबर के लिए हमें जोर से प्रेस करके रखना है, तब वो जाके नंबर फर्स्ट रो में आता है। तो यहाँ पर आप एक चीज़ कर सकते हैं कि आप ऊपर में एक रो नंबर की ऐड कर सकते हैं, जिससे आपको जो है थोड़ा टाइपिंग में काफ़ी फास्ट जो है आप टाइपिंग कर सकते हैं। मतलब अगर आपको यहाँ पर नंबर भी टाइप करने हैं, क्योंकि चैट में जो है किसी का दीन धर्म नहीं होता है, कुछ भी चैटें चल रही होती है, यहाँ पर नंबर से लेके दुनिया भर की चैटें चलती हैं, तो यहाँ पर नंबर का भी आप एक रो ऐड कर लीजिए। करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर सेटिंग का एक ऑप्शन देखने को मिले, सेटिंग में जाना है एंड यहाँ पर आपके सामने प्रेफरेंस का ऑप्शन रहेगा, उसके बाद आपके सामने नंबर रो करके एक ऑप्शन रहेगा, आपको इसे इनेबल कर देना है। जैसे ही इसे इनेबल करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से एक रो आ जाएगी नंबर की। ना अब यहाँ पर आप चैट करते करते नंबर का भी प्रयोग कर सकते हैं। नंबर का प्रयोग करके आप कोड लैंग्वेज में बात कर सकते हैं अपने गर्लफ्रेंड से, बॉयफ्रेंड से, क्योंकि व्हाट्सएप का डेटा मार्क जुकरबर्ग बिल्कुल ऐसे ताक लगाए बैठा है, जैसे ही आपने यहाँ से कुछ ऐसी तैसी करी वो वहाँ पर पढ़ लेंगे, तो व्हाट्सएप की बेइज्जती वाली बात होगी भाई। सो दोस्तों ये थी कुछ सेटिंग्स जिन्हें आपको यहाँ पर चेंज डेफिनेटली करना चाहिए। एंड यहाँ पर आपको वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड ऐसी वीडियो और देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नीचे लाल कलर के बटन को दबा दीजिए या फोड़ दीजिए, लेकिन लाल वाला बटन दब जाना चाहिए। ओए अशरफ अली दब जाना चाहिए, समझ रहे हो तू। सो इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करेंगे, मिलते हैं ऐसे किसी न्यू इंटरेस्टिंग धासुफाड़ वीडियो के साथ। टिल देन जय Hind, take care and stay fit and keep sharing. So guys यहाँ पर आज का विचार काफ़ी अच्छा विचार है, ध्यान से सुनिएगा। गलत लोग सभी के ज़िंदगी में आते हैं, गलत लोग सभी के ज़िंदगी में आते हैं, लेकिन ये लोग हमेशा सही सबक दे के जाते हैं। सो सबक लेते रहो और जीवन में आगे बढ़ो।